आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Hidden Heart Cake, जो दिखने में जितना खूबसूरत लगता है, खाने में उतना ही लाजवाब है। और जैसे कि आपको पता है, जनवरी ऑलमोस्ट ख़त्म हो रहा है और फेब्रुवरी वैलेंटाइन स्पेशल रहता है तो उसके लिए ये हमारा स्पेशल Hidden Heart Cake.
नमस्ते, हाय, हेलो एवरीवन, मैं पूजा चिमुरकर निनावे आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में Bakemyday Cooking Studio. तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ, Hidden Heart इनसाइड। तो आप चाहो तो ऊपर से क्रीम चीज की फ्रॉस्टिंग कर सकते हो, आप चाहो तो व्हिप क्रीम की फ्रॉस्टिंग कर सकते हो, और या फिर आप चाहो तो बटर क्रीम की भी फ्रॉस्टिंग उसमें कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं ये हमारा स्पेशल वैलेंटाइन वाला जो फर्स्ट रेसिपी चल रही है हमारी, वो एक्चुअली हमारी बनती कैसे है। तो चलिए रेसिपी की तरफ।
यहाँ मैंने लिया है मैदा, ये है मेरी पाउडर शुगर, ये है कर्ड, यहाँ पे मैंने लिया है मिल्क कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए, ऑयल, कोको पाउडर और ये है बेकिंग सोडा। तो सबसे पहले मैं एक बाउल ले लेती हूँ बड़ा वाला। उस बाउल में हम लोग डाल देते हैं पहले तो ऑयल। ऑयल है मेरा फिफ्टी एम एल ऑयल लिया है मैंने। इसमें मैं डाल देती हूँ कर्ड, वो भी मैंने फिफ्टी एम एल लिया है। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें मैं डाल देती हूँ पाउडर शुगर, जिसको मैंने लिया है सेवेंटी फाइव ग्राम, और उसको भी हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये हम लोग पहले तो रेड वेलवेट स्पंज बना रहे हैं। इसमें मैं डाल देती हूँ मैदा, जो कि मैंने लिया है एटी फाइव ग्राम, और उसके साथ में हम लोग डाल देते हैं cocoa powder one four T S P, baking soda one fourth T S P और विनेगर मैं यहाँ पे डाल देती हूँ हाफ टी एस पी। यहाँ पे मैंने ये विनेगर यूज़ किया है। vanilla एसेंस डाल देते, थोड़ा सा ड्रॉप डालेंगे, सफिशिएंट है। और इन सभी को हम लोग मिक्स करके अच्छा सा हमारा केक का बैटर बना लेते हैं। और दूध कंसिस्टेंसी देख के ही हम लोग एडजस्ट करेंगे। वन फोर्थ कप के ऊपर आपको बिल्कुल भी दूध यहाँ पे यूज़ नहीं करना है और नहीं लगेगा भी। और रेड कलर फ्यू ड्रॉप्स यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं। और जैसे मैंने बोला है, हम लोग सबसे पहले रेड वेलवेट स्पंज बनाएंगे, आपको भी याद रखना है। तो सबसे पहले जो हमारा इस केक के लिए स्पंज बनेगा वो रेड वेलवेट बनेगा, क्योंकि उसी से हम लोग हार्ट शेप जो कट करने वाले हैं इनसाइड, वो उसी के लिए हमें एक स्पंज रेडी चाहिए, वो भी अच्छा खासा ठंडा होके। तो यहाँ पे मैंने स्क्वायर टिन यूज़ किया है, क्योंकि हमें इससे शेप से कुछ भी करना नहीं है, हमें सिर्फ इसके हार्ट कट करने हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं केक को बेक कर लेती हूँ twenty two twenty five minutes के लिए कढ़ाई या फिर ओवन में। और आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ये केक बेक हो चुका है। इसको मैं ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। तब तक हम लोग vanilla स्पंज की तरफ जाते हैं। इसके लिए मुझे यहाँ पे मैदा, थोड़ा सा दूध, थोड़ा सा ऑयल, कंडेंस मिल्क देन यहाँ पे बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा। तो सबसे पहले बाउल में हम लोग ले लेते हैं oil 25 five M L condense milk डाल देती हूँ मैं 100 ग्राम और इन दोनों को तो सबसे पहले हम लोग अच्छे से मिक्स करेंगे। स्पंज आप कौन से भी मेथड से बना सकते हो, कम्प्लीटली आपकी चॉइस है। इसमें मैं मैदा डाल देती हूँ सेवेंटी फाइव ग्राम और यहाँ पे हम लोग डालेंगे baking powder half T S P और इसमें मैं डाल देती हूँ baking soda one fourth T S P और इनको भी हम लोग मिक्स कर लेते हैं बैटर को और दूध एडजस्ट कर लेते हैं। जैसे हमें आप स्पंज की जो हमारी बैटर की कंसिस्टेंसी होती है सेम वैसे ही करना है, बहुत गाढ़ी भी नहीं और बहुत पतली भी नहीं। और आ, मैंने जैसे कि बोला है आप कोई भी मेथड यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं स्पंज बनाने के लिए even in red velvet also. यहाँ पे मैं डाल देती हूँ हाफ़ टी एस पी विनेगर और इसी के साथ यहाँ पे मैं डालूँगी थोड़ा सा vanilla essence. Even red velvet के लिए भी आप अपने चॉइस से जो स्पंज आप बनाते हो वो भी आप बना सकते हो, या फिर ये मेथड फॉलो करोगे तो आपका टेस्ट अमेजिंग बनना ही बनना है। तो यहाँ पे मैंने एक ब्रेड टिन लिया है और उसमें मैं देखिए ये मेरा बैटर है, उसका मुझे सिर्फ वन थर्ड डालना है। Point to be remember guys here, आपको सिर्फ वन थर्ड बैटर यहाँ पे डालना है। देखिए मैंने आधा भी नहीं डाला, वन थर्ड डालना है। और इस केक को हम लोग बेक करेंगे सिर्फ दस मिनट के लिए। Point to be remember here, इसको सिर्फ दस मिनट के लिए बेक करना है, कढ़ाई या फिर ओवन, कम्प्लीटली योर चॉइस. तो देखिए मेरा ये रेड वेलवेट ठंडा हो चुका है। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये ऐसे कटर्स आते हैं हार्ट शेप के, जो कुकीज़ कटर होते हैं ना, ऐसे तीन साइज़ मिलते हैं इसमें। आप जो आपको अच्छा लगे वो ले सकते हो, मैं छोटा ले रही हूँ। तो जब मैं ऐसा प्रेस करूँगी तो ऐसे मुझे हार्ट शेप अलग निकाल के चाहिए, तो ऐसे ही मैं पूरे हार्ट शेप क्या कर लेती हूँ, वन बाय वन कट कर लेती हूँ। तो जब तक हमारा वो केक दस मिनट के लिए बेक होता है तब तक हम लोग ये प्रोसीजर कर लेते हैं। तो इससे क्या हो जाएगा, आपका टाइम भी सेव हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए हार्ट शेप भी काफ़ी अच्छे शेप में कट हो चुका है। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे नियरली इतने पीसेस कट कर लिए हैं। नाउ दस मिनट हो चुके हैं, मेरा केक इतना बेक हुआ है। और अभी क्या करना है, ये हर्ट्स मुझे इस टाइप से रखने हैं। मैं अभी ऐसा रख रही हूँ, आप चाहो तो उल्टे भी रख सकते हो, one and only same things है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको इस टाइप से माउंट किया है। ये प्रोसीजर सबसे इम्पॉर्टेंट है यहाँ पे। और जो रिमेनिंग बैटर है वो हमें अभी इसके ऊपर साइड में पूरी तरीके से डाल, जितना भी बैटर हमारा बचा है पूरा बैटर हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। तो पहले वन थर्ड और रिमेनिंग जो टू थर्ड बैटर है वो हम लोग इसके ऊपर डालेंगे। नाउ अब इस केक को अगेन हम लोग 20 मिनट के लिए बेक कर लेते हैं, जब तक आपकी टूथपिक क्लीन ना निकले। यस, हमारा केक आराम से बेक हो चुका है। मैं इसके एजेस निकाल लेती हूँ। वाओ, लग रहा है ना एकदम परफेक्ट। और उसकी हाइट भी काफ़ी अच्छे से आई है गाइस, कलर भी बहुत अच्छा। मैं क्या करती हूँ तो ये जो साइड है ना वो कट कर लेती हूँ, क्योंकि उसमें आपका शेप बराबर दिखेगा नहीं, और इसको मैं ना अलग कर देती हूँ। नाउ जब मैं कट करूँगी ना वो आपको बराबर दिखने लगेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसके स्लाइसेस धीरे धीरे कट कर लेती हूँ। थोड़ा ठंडा होने के बाद कट करिएगा। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना प्यारा वो हर्ट दिख रहा है। वाओ गाइस, it's superb. मैं आपको एक उठा के दिखाती हूँ। वाओ, क्यूट है ना? इजंट इट परफेक्ट गाइस? और बहुत ही सिंपल रेसिपी, सारे इंग्रेडिएंट्स आपके घर पे अवेलेबल होते हैं और ये बहुत ही स्पेशल Hidden Heart Cake आपके लिए। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। और Valentines में ये केक ज़रूर बनाइए और मुझे टेस्ट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये केक कैसा लगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.